नमस्कार, आप देख रहे हैं वी Time News. बढ़ते हैं झारखंड की खबरों की ओर। गुमला जिले का यह गांव घोर नक्सल प्रभावित क्षेत्र है। इस क्षेत्र में अब तक विकास नहीं हुआ है। ग्रामीण आज भी विकास की बाट जो रहे हैं, लेकिन विकास गांव से कोसों दूर है। हम बात कर रहे हैं गुमला जिला मुख्यालय से सटे महज आठ किलोमीटर की दूरी पर स्थित वृंदा पंचायत स्थित 19 गांव की, जहां लगभग दस हजार ग्रामीण आज भी बदहाली में जीने को मजबूर हैं। वही दुख और दर्द को बांट रही हैं वृंदा पंचायत के मुखिया सत्यवती देवी। जीतने के बाद लगातार ग्रामीणों के बीच में रहकर ग्रामीणों के साथ बैठक कर समस्या के समाधान के लिए कोशिश की जा रही है। साथ ही गांव विकास करे इसके लिए भी प्रयत्नशील हैं। बता दें कि मुखिया सत्यवती देवी चुनाव जीतने के बाद ग्रामीणों की दुख दर्द को बांट रही हैं। लगातार ग्रामीण जनता के साथ उनके विश्वास पर खरा उतरने की जद्दोजहद की जा रही है। वहीं जनता के भरोसे को टूटने नहीं दिया है। सभी गांव को शिक्षा से जोड़कर नए समाज बनाने की पहल की जा रही है। ग्रामीण लोगों के साथ बैठक कर समस्या को सुनी, पानी, बिजली, सड़क, रोजगार, पलायन की दिशा में रोकथाम जैसे अन्य ग्रामीण जन मुद्दों को लेकर सुविधा को बहाल करने का भरोसा दिया है। साथ ही गांव में बैठक कर बच्चे कल के भविष्य हैं, जिसको लेकर बच्चों के बेहतर शिक्षा, छात्रवृत्ति और बच्चों का विकास पर विशेष ध्यान देने पर बल दिया। इधर मुखिया सत्यवती देवी ने कहा कि बच्चे देश के भविष्य हैं, आगे बढ़ने की दिशा में हर संभव प्रयास करूंगी। यह भी बताया कि बच्चों के बीच ग्रुप बनाकर टैब वितरण किया जाएगा। फर्स्ट एजुकेशन फाउंडेशन संस्था के द्वारा करवाया जाएगा, जिससे बच्चों के बीच पढ़ाई के प्रति रुचि बढ़ेगी। इसके साथ गांव में जो भी समस्याएं हैं उसे ठीक करने की बात कही।
सेरा स्कूल में आज प्रथम एजुकेशन फाउंडेशन संस्था की ओर से एक बैठक रखा गया था, जिसमें बच्चों को शिक्षा में बढ़ावा देने के लिए, अच्छे एजुकेशन प्राप्त करने के लिए एक डिजिटल इंडिया के ज़रिए जोड़ने के एवज में एक एक टैब दिया जा रहा है। पाँच पाँच बच्चों को ग्रुप बनाकर, ये इसमें क्लास वाइज नहीं होगा, लेकिन सबों बच्चों को जोड़कर पाँच पाँच बच्चों का ग्रुप बनाकर एक टैब दिया जाएगा, जिसके माध्यम से ये लोग पढ़ेंगे, पढ़ाई करेंगे और ये लोग आगे बढ़ेंगे। और ये जो सरकार जो डिजिटल इंडिया से जोड़ने की जो ये सरकार के प्रयास है, इसमें हम लोग पूरा सहयोग करेंगे। अपने अपने बच्चों को हर गार्जियन से अपील करते हैं कि वे अपने बच्चों का गाइड अच्छी तरह से करें और जो टैब दिया जाएगा उसका देखभाल अच्छी तरह करके अपने बच्चों को इसके बारे में बताएँ और पढ़ने में लोग को प्रेरित करें और समय दें ताकि बच्चा का भविष्य बेहतर बन सके। और जिन बच्चों का खाता नहीं खुला है, खास करके उन बच्चों के गार्जियन से मैं ये कहना चाहती हूँ कि सोमवार तक मेरा प्रयास है कि सारे बच्चों का खाता मैं ये एक साथ खुलवाने का हम लोग ये दिन रखे हैं, रविवार के दिन कैंप लगाकर।
कैंप लगा के।
और जिनका आधार नहीं बना है उनका आधार भी बहुत जल्द बनवा देंगे।